Realme 8 versus Poco M4 Pro। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग इन दो फ़ोन का कंपैरिजन करने वाले हैं एंड मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि भाई कौन सा बेस्ट फ़ोन रहने वाला है इन दोनों फ़ोन में से आप लोगों के लिए, आप लोगों के रिक्वायरमेंट के हिसाब रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट के हिसाब से। वैसे अपनी कल ही वीडियो आई है जिस वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि क्या आप लोगों को अब के टाइम में Realme 8 बाय करना चाहिए, यानी कि आप लोगों को 2022 के अंदर Realme 8 बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, एंड करना भी चाहिए तो किस प्राइस पे करना चाहिए या फिर क्यों नहीं करना चाहिए, वो सारी चीज़ें मैंने डिस्कस करी है। तो अगर आप लोग को वाली वीडियो चेक करनी है उस वाली वीडियो का लिंक आप लोगों को पिन कमेंट के अंदर मिल जाएगा। हेलो सल्तरन, मेरा नाम है केशव। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग जिन दो फोन का कंपैरिजन करने वाले हैं उन दो फोन का नाम मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को अपने फ्रेंड के शेयर कर देना, हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर देना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब करते हैं इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट। तो अभी एक चीज़ मैं आपको शुरुआत में बता देता हूँ, अगर आप लोगों की प्रायोरिटी गेमिंग आती है तो आप लोग Realme 8 की तरफ डेफिनेटली जा सकते हो। वहीं अगर आपको लेटेस्ट फ़ोन चाहिए, आप लोग को UFS 2.2 का स्टोरेज टाइप चाहिए, स्टीरियो स्पीकर चाहिए, IR blaster चाहिए, तो आप लोग अपने poco के फ़ोन की तरफ जा सकते हो। एंड अगर आपको हाई रिफ्रेश रेट चाहिए तब भी आप लोग poco के फ़ोन की तरफ जा सकते हो। एंड अगर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर चाहिए then आप लोग realme के फ़ोन की तरफ जा सकते हो। बात करते हैं कैमरे की, तो कैमरा वाइज भी आपको स्लाइटली बेटर मिल जाता है अपना realme का फ़ोन, यानी कि Realme 8 आपको थोड़ा सा बेटर मिल जाता है कैमरा डिपार्टमेंट के अंदर भी। तो ये चीज़ आपके ऊपर आती है कि भाई आपको अगर हाई रिफ्रेश रेट वाला फ़ोन चाहिए तो आप लोग poco की तरफ जाओ, या फिर आप लोगों को लेटेस्ट फ़ोन चाहिए तो आप लोग poco की तरफ जाओ। अदर वैसे अगर आप लोगों को ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी, क्योंकि आपको पता होगा अपना Realme 8 जो फ़ोन है ना, ये आपको बारह हज़ार के आसपास का भी मिल जाता है फ्लिपकार्ट की सेल के अंदर। तो अगर आप लोग ऐसा कोई फ़ोन देख रहे हो जो आपको ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी मिल जाए तो आप लोग डेफिनेटली Realme 8 को ग्रैब कर सकते हो बारह हज़ार के प्राइस पे, क्योंकि उस प्राइस पे आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा, गेमिंग का प्रोसेसर मिल जाएगा, कूलिंग सिस्टम वगैरह मिल जाएगा, फोर के रिकॉर्डिंग ऑप्शन वगैरह मिल जाएगा, एंड बाकी के सारे फीचर्स भी आप लोगों को तगड़े मिल जाएंगे। तो अभी ज़्यादा टाइम को वेस्ट ना करते हैं, शुरुआत करते हैं अपने Realme 8 के डिस्प्ले एंड डिज़ाइन से। तो इस फोन में आपको एक कॉम्पैक्ट साइज का पैनल मिलता है, 6.4 इंचेस का फुल एच डी प्लस का सुपर एमोलेड पैनल मिलता है, 60 हर्ट्ज के स्टैंडर्ड रिफ्रेश रेट के साथ। बाकी कमाल की चीज़ ये है कि इस फोन में आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, पंच होल मिलती है जो आपको बैक मिलते हैं, प्लास्टिक की मिलते हैं, बैक साइड में आपको चार कैमरे मिलते हैं। वहीं बात करते हैं अपने Poco M4 Pro की, तो इस फोन में भी आपको सेम साइज का पैनल मिलता है, 6.43 इंचेस का फुल एच डी प्लस का ओलेड पैनल मिलता है। एंड इधर ट्विस्ट आपको ये मिलता है कि इस फोन में आपको 90 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट मिलता है, तो ये चीज़ आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। बाकी पंच होल मिलते हैं, दोनों ही फोन के अंदर आपको बेजल्स वगैरह काफ़ी कम मिलते हैं, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपको दोनों ही फोन के अंदर अच्छा खासा मिल जाता है। बाकी बैक आपको Poco M4 Pro के अंदर भी प्लास्टिक की मिलेगी, बैक साइड में आपको तीन कैमरे मिलेंगे। एंड इस फोन का डिज़ाइन आपको ओके ओके टाइप का, मतलब मेरे को पर्सनली ओके ओके टाइप का लगा, इतना कुछ खास नहीं लगा। बाकी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको इन दोनों फोन में से किस फोन का डिज़ाइन अच्छा लगा है। मेरे को इधर भाई दोनों ही फोन का डिज़ाइन इतना कुछ खास नहीं लगा, मैं दोनों ही फोन में कवर लगाना चाहूँगा, ये वाली बात है। मतलब Realme 8 मेरे को इसलिए अच्छा नहीं लगा क्योंकि भाई वो डेयर टू लीप इतना बड़ा लिखा है ना, वो मेरे को पर्सनली पसंद नहीं आई वो चीज़। बाकी आप लोग बताओ कमेंट सेक्शन में कि आपको इन दोनों फ़ोन में से किस फ़ोन का डिज़ाइन अच्छा लगा या फिर आप लोग कोई स्किन वगैरह यूज़ करने वाले हो। बात करते हैं कैमरे की, शुरुआत करते हैं अपने Realme 8 के साथ। तो इस फोन में आपको बैक साइड में चार कैमरे मिलते हैं, 64 मेगापिक्सल जहाँ पर आपको सैमसंग का सेंसर मिलता है, plus eight megapixel ultra, plus दो मेगापिक्सल मैक्रो शॉट, प्लस दो मेगापिक्सल डेप्थ सेंसिंग के लिए। फोन से आप लोग फोर के रिकॉर्डिंग कर पाओगे। बात की जाए सेल्फी की, तो इस फोन में आपको सिक्सटीन मेगापिक्सल की सेल्फी मिलेगी।
बात करते हैं अपने Poco M4 Pro की, तो इस फोन में आपको बैक साइड में तीन कैमरे मिलेंगे, 64 megapixel plus 8 megapixel ultra plus 2 megapixel macro shot के लिए। इस फोन से आप लोग मैक्स फुल एचडी के अंदर वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। बात की जाए सेल्फी की, तो इस फोन में आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलेगी। सेल्फी डिपार्टमेंट में भाई मेरे को realme बढ़िया लगता है, क्योंकि realme ने अपने आप को काफ़ी अच्छे तरीके से ऑप्टिमाइज कर लिया 16 मेगापिक्सल के हिसाब से। तो आपको 16 मेगापिक्सल के हिसाब से काफ़ी अच्छा आउटपुट मिलने वाला है realme के फ़ोन के अंदर। एंड एक चीज़ और, अपना जो realme का फ़ोन है थोड़ा सा पुराना हो चुका है, तो जितनी भी इंप्रूवमेंट वगैरह थी कैमरे के अंदर वो अपनी सारी हो चुकी है। तो आपको दोनों ही फ़ोन के अंदर ना डे शॉट के अंदर तो कोई दिक्कत नहीं होगी, बट हाँ नाइट के अंदर आपको दोनों ही फ़ोन स्ट्रगल करते हुए मिलेंगे, तो ये दिक्कत है। अदरवाइज अपना जो Realme 8 फ़ोन है यहाँ पे काफ़ी सारे अपडेट वगैरह आ चुके हैं, काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज हो चुका है, जिस वजह से आपको जो कैमरे का आउटपुट मिलने वाला है Realme 8 के साथ अभी के टाइम पर तो बेटर मिलने वाला है। बाकी एक चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, आप लोग किसी का कैमरा कंपेरिजन जरूर चेक कर लेना, वहाँ पर आपको डिटेल में पता चल जाएगा कि भाई किस फोन का कैमरा किस सीन के अंदर कैसी पिक्चर क्लिक कर रहा है। बात करते हैं प्रोसेसर की, शुरुआत करते हैं अपने Realme 8 के साथ। तो इस फोन में आपको मिलता है MediaTek Helio G95 का प्रोसेसर, जो आपको 12 nm का प्रोसेसर मिलता है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, माली G76 का आपको जीपीयू मिलता है। बाकी बात करते हैं अपने Poco M4 Pro की, तो इस फोन में आपको मिलता है MediaTek Helio G96 का प्रोसेसर, जो अगेन आपको 12 nm का प्रोसेसर मिलता है, ऑक्टा कोर का प्रोसेसर है, माली G57 का आपको जीपीयू मिलता है। अगर आप लोग ऑन पेपर देखोगे तो आपको Poco M4 Pro थोड़ा सा बेटर मिल सकता है ऑन पेपर के अंदर, क्योंकि भाई G96 से थोड़ी सी आपको इंप्रूवमेंट मिल जाती है। बट अगर आप लोग जीपीयू वाइज देखोगे तो आपको Realme 8 OP मिलता है, क्योंकि इस फोन में आपको मिलता है MediaTek Helio G76, MediaTek Helio G7 Mali G76, यार कुछ भी चल रहा है, माली G76 का आपको जीपीयू मिलता है। तो भाई अगर आप लोग जीपीयू के अंदर देखोगे तो आपको Realme 8 बेटर मिलता है। एंड अपना जो Realme 8 फ़ोन है इसके अंदर आपको कूलिंग सिस्टम भी मिलता है, तो ये चीज़ भी आपको काफ़ी ज़्यादा काम की मिल जाती है। एंड फ़ोन के अंदर ना काफ़ी अच्छे तरीके से गेम ऑप्टिमाइज हो चुकी है, तो आपको Realme 8 के साथ एक बेटर एक्सपीरियंस मिलने वाला है गेम के अंदर। एंड अगर आप लोग मैक्सिमम लोगों से पूछोगे ना कि आपको G96 पसंद है या फिर G95 पसंद है, तो मैक्सिमम लोग इधर G95 को पिक करने वाले हैं, क्योंकि GPU wise and काफ़ी स्टेबल हो चुका है अपना G95 processor. And G96 आपको थोड़ा सा नया मिलता है, फ़ोन भी आपको थोड़ा सा नया मिलता है, थोड़ा सा ऑप्टिमाइजेशन में टाइम लगेगा। तो ओवरऑल अगर आप लोग प्रोसेसर देखोगे तो आपको Realme 8 के साथ बेटर मिल जाता है। बात करते हैं बैटरी की, शुरुआत करते हैं अपने realme के फ़ोन के साथ। तो इस फोन में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाएगी, टाइप सी का पोर्ट मिल जाएगा। ये फोन आपकी थर्टी वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड आपको थर्टी वोट का ही फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिलेगा। बात करते हैं अपने Poco M4 Pro की, तो इस फोन में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलेगी, टाइप सी का पोर्ट मिलेगा। ये फोन आपकी थर्टी थ्री वोट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है एंड आपको थर्टी थ्री वोट का ही फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। अभी आप लोगों को लगेगा भाई अपना Poco M4 Pro जल्दी चार्ज हो जाएगा, बट मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, अपने जो realme के फ़ोन है ना भाई, इनकी जो चार्जिंग की स्पीड है बेशक से नंबर में कम हो, बट आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। क्योंकि आपने देखा होगा अपना जो Redmi Note 10 Pro phone है उसके अंदर आपको पाँच हज़ार में पाँच हज़ार कह रहा हूँ, थर्टी थ्री वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। एंड मैंने खुद भाई यूज़ करे हैं दोनों phone, Realme eight and Redmi Note ten Pro, मैंने खुद चार्जिंग करके देखी है एंड मेरे को खुद पता है कि भाई Realme 8 स्लाइटली जल्दी चार्ज हो जाता है, चाहे इस फोन के साथ आपको थर्टी वोट की fast charging and fast charger का सपोर्ट मिल रहा है, मतलब फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है दोनों ही फोन में वैसे। बट हाँ, मैंने खुद ही ये चीज़ प्रैक्टिकल नोटिस करी है, मैंने खुद करी है कि realme की जो थर्टी वोट की भी फास्ट चार्जिंग होती है ये आपको बढ़िया मिल जाती है, जो दूसरी कंपनी के थर्टी थ्री वोट के फास्ट चार्जर होते हैं उनसे आपको बढ़िया मिलती है। एंड बात करते हैं बैटरी बैकअप की, तो दोनों ही फ़ोन के अंदर आपको बैटरी बैकअप एक से डेढ़ दिन का ईजिली मिल जाएगा, उधर आपको कोई भी दिक्कत नहीं। अगर आप लोग ज़्यादा कुछ हैवी तगड़े मतलब प्लेयर हो अगर आप लोग, तब हाँ एक दिन का मिलेगा, बट अगर आप लोग नॉर्मल यूज़र हो तो आपको डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप ईजिली मिल जाएगा। बात करते हैं अपने Realme 8 के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इस फोन में आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिल जाएगा, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैन मिल जाएगा, फेस अनलॉक का ऑप्शन मिलेगा, U F S two point one का स्टोरेज टाइप मिलेगा, वन एट्टी हर्ट्ज का टच रिस्पॉन्स रेट मिल जाएगा, Android eleven out of the box मिल जाएगा, realme U I two point O मिलेगा, L P D R four X आपको रैम टाइप मिलेगी, वाइड वाइल एल वन का सपोर्ट मिल जाएगा, वन थाउजेंड नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलेगी, डेडिकेटेड कार्ड स्लॉट मिलेगा, फोन आपको फोर जी मिल जाएगा, कैमरा टू ए पी आई का सपोर्ट मिलेगा, फोन में आपको copper cop, copper copper liquid cooling system भी मिल जाएगा। बात करते हैं अपने Poco M4 Pro के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इस फोन में आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिल जाएगा, वन थाउजेंड नीट्स की पीक ब्राइटनेस मिलेगी, Android eleven out of the box मिल जाएगा, मी you I thirteen मिल जाएगा, poco लॉन्चर मिल जाएगा, L P D R four X आपको रैम टाइप मिलेगी, U F S two point two का स्टोरेज टाइप मिल जाएगा, एट पॉइंट वन एम की थिकनेस के साथ मिलेगा, फोन आपको वन एट्टी ग्राम का मिलेगा, गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन मिल जाएगी, डेडिकेटेड स्लॉट मिल जाएगा, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा, I R blaster मिलेगा, फेस अनलॉक का ऑप्शन मिल जाएगा, स्टीरियो स्पीकर मिलेंगे एंड फोन में आपको चार सौ नौ की पी पी I मिल जाएगी। बात करते हैं वेरिएंट एंड प्राइस की, तो अपने realme के फ़ोन के अंदर आपको फोर जी बी की रैम, सिक्सटी फोर जी बी की ROM, sorry one twenty eight G B की रोम मिल जाएगी सोलह हज़ार के प्राइस पे। एंड बात करते हैं अपने Poco M4 Pro की, तो इस फोन में आपको सिक्स जी बी की रैम, सिक्सटी फोर जी बी की रोम मिल जाएगी पंद्रह हज़ार के प्राइस पे। तो प्राइसिंग के अंदर मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ ना, जो Realme 8 फ़ोन है आपको सेल के अंदर ईजिली कुछ बारह हज़ार के आसपास का मिल जाता है। तो अगर आप लोग Realme 8 बाय करने का सोच रहे हो तो भाई Realme 8 को आप लोग बारह हज़ार के आसपास ही बाय करना, काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी फ़ोन मिलेगा। एंड वहीं अगर आप लोगों को Poco M4 Pro buy buy करना है तो आप लोग इसको इसकी फर्स्ट सेल के अंदर बाय कर सकते हो, क्योंकि उस सेल के अंदर आपको ये फ़ोन पर थोड़ा एक हज़ार का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा ओपी हो जाएगी अपने Poco M4 Pro के साथ। तो अभी हम लोगों ने स्पेसिफिकेशन प्राइस वगैरह की बात कर ली, बट अब बात करते हैं भाई कौन सा फ़ोन किस चीज़ के अंदर आपको बेटर मिलता है। वैसे हाँ, अगर आप लोगों को फ्री स्टाइल रैप वीडियो देखना पसंद है तो आप डिस्क्रिप्शन में जा सकते हो, वहाँ पर आपको तगड़े तगड़े लिंक मिलने वाले, आपको मज़ा टाइप आ जाएगा। बाकी बात करते हैं भाई डिस्प्ले डिज़ाइन के अंदर कौन सा फ़ोन आगे निकलता है। देखो दोनों ही फ़ोन के अपने अपने प्रोज एंड अपने अपने कौन सा है। जैसे कि अगर आप लोग डिस्प्ले में देखोगे तो आपको Realme 8 के साथ ये बेनिफिट मिलेगा कि इस फोन में आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा। वहीं आपको poco के साथ ये बेनिफिट मिलेगा कि इधर आपको नाइन्टी हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट मिलेगा। तो अभी आप लोग मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में कि आप लोगों के लिए कौन सी ज़्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर या फिर नाइन्टी हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट। मेरे लिए तो भाई अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर थोड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। हाँ वन ट्वेंटी होता तो मैं पिघल जाता, बट नाइन्टी है तो मेरे लिए अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर थोड़ी सी बेटर चीज़ हो जाती है। बात करते हैं कैमरे की, तो कैमरे डिपार्टमेंट में आपको Realme 8 बेटर मिलेगा, क्योंकि भाई फ़ोन आपको थोड़ा सा पुराना मिलता है, ऑप्टिमाइज वगैरह काफ़ी अच्छे से सारी चीज़ें हो चुकी है एंड आपको फोर के रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन मिलता है Realme 8 के साथ, तो ये चीज़ भी आपको काफ़ी ज़्यादा प्यारी मिलती है। बात करते हैं प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर डिपार्टमेंट में अगर आप लोग ऑन पेपर देखोगे तो आपको poco बेटर मिलेगा, बट अगर आप लोग डे टू डे टास्क वगैरह करने वाले हो दोनों ही फ़ोन के साथ ईजिली हो जाएंगे।
तो अगर आप लोग कैजुअल गेमर हो तब तो भाई आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। अगर आप लोग हल्की फुल्की गेमिंग करते हो दोनों ही प्रोसेसर से कर लोगे, बट अगर आप लोग थोड़े से हार्डकोर गेमर हो तो मैं आप लोगों को Realme 8 सजेस्ट करूँगा, क्योंकि भाई प्रोसेसर भी काफ़ी कैपेबल है, काफ़ी तगड़ा जीपीयू वगैरह आपको मिलता है एंड उसी के साथ आपको कूलिंग सिस्टम भी मिलता है। बात करते हैं बैटरी की, तो अगर आप लोगों को भाई तगड़ा मतलब लंबा बैटरी बैकअप चाहिए, हाँ तो अगर आप लोग को लंबा वाला बैटरी बैकअप चाहिए तो आप लोग Realme 8 को बाय कर सकते हैं। एंड इस फ़ोन को अगर आप लोग 60 हर्ट्ज़ पे यूज़ करोगे तो आपको अच्छा खासा यानी कि लंबी देर तक आपको बैटरी बैकअप मिलेगा, क्योंकि इसमें आपको ऑप्शन ही नहीं मिलता 90 हर्ट्ज़ का। बाकी बात करते हैं poco की, तो अगर आप लोग poco को 90 हर्ट्ज़ पे यूज़ करोगे तो आपका बैटरी ड्रेन का इशू जल्दी मिल सकता है। एंड आपको पता है भाई poco का ना लास्ट टाइम का सीन आपको याद ही होगा, अपडेट वगैरह के अंदर इन्होंने क्या घपलेबाजी करी थी। बात करते हैं अपने Realme 8 के कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की, तो इस फोन में आपको कूलिंग सिस्टम मिल जाता है, ये फोन आपको थोड़ा सा पतला मिल जाता है एंड उसी के साथ फोन में आपको बेटर पीपीआई मिल जाती है। बात करते हैं अपने poco के फ़ोन की, तो poco के फ़ोन के अंदर आपको यूएफएस 2.2 का स्टोरेज टाइप मिलता है जो काफ़ी बढ़िया चीज़ है। लेटेस्ट फ़ोन मिलता है, आईआर ब्लास्टर मिलता है एंड उसी के साथ आपको स्टीरियो स्पीकर भी मिल जाते हैं। देखो मैं आपको क्लियर कट बताता हूँ। तो अगर आप लोगों का बजट है बारह तेरह हज़ार के आसपास का तो आप लोग Realme 8 को डेफिनेटली बाय कर सकते हो सेल के अंदर। एंड मैक्सिमम लोगों के लिए अपना Realme 8 फ़ोन काफ़ी ज़्यादा बेटर है, क्योंकि realme के थोड़ा सा मेरे को ना ट्रस्ट वगैरह ज़्यादा, अपडेट वगैरह थोड़ा सा बढ़िया रखता है, बग्स वगैरह भी काफ़ी कम रखता है, तो ये वाली बात हो जाती है। एंड अगर मेरे को खुद को इन दोनों फ़ोन में से कोई एक फ़ोन बाय करना होता तो मैं इधर Realme 8 को बाय करता, बट बारह हज़ार के प्राइस पे बाय करता, मतलब सेल वगैरह के अंदर बाय करता, जहाँ पर मेरे को ये फ़ोन बारह तेरह हज़ार का मिलता। Poco M4 Pro भी कोई बेकार फ़ोन नहीं है भाई, एक नंबर का फ़ोन मिलता है। Poco की तरफ से काफ़ी बढ़िया चीज़ें ऑफर मिल रही है, मतलब आपको पंद्रह हज़ार के आसपास छः जी बी की रैम वगैरह मिल जाती है, ओलेड पैनल नाइन्टी हर्ट्ज़ के हाई रिफ्रेश रेट के साथ। दोनों ही phone neck to neck competition दे रहा है, कोई भी आपको दिक्कत नहीं है, दोनों में से आप लोग कोई सा भी बाय कर सकते हो। बट बात ही आती है अगर आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैन चाहिए एंड अगर आपको गेमिंग करनी है तो आप लोग realme की तरफ जा सकते हो, एंड अगर आपको स्लाइटली बेटर कैमरे चाहिए तो आप लोग realme की तरफ जा सकते हो। बट वहीं अगर आप लोगों को हाई रिफ्रेश रेट चाहिए, आप लोगों को लेटेस्ट फ़ोन चाहिए, स्टीरियो स्पीकर, आईआर ब्लास्टर चाहिए एंड आपको थोड़ी सी फास्ट चार्जिंग चाहिए ऑन पेपर, तो आप लोग जा सकते हो अपने Poco M4 Pro की तरफ। बाकी आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे आपको इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन अच्छा लगा, आपकी कुछ भी राय अगर अपनी कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को अपने फ्रेंड के शेयर कर दो, सेकंड मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं कल की किसी बड़ी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय।